बरेली से एक बड़ी खबर, जहां पूर्व मंत्री लखन घनघोरिया की कार दुर्घटनाग्रस्त हुई है। कार सवार विधायक की बेटी और बेटा और ड्राइवर इसमें घायल हो गए हैं। तो घायलों को उदयपुरा स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। हादसे के वक्त लखन घनघोरिया कार में मौजूद नहीं थे। देवरी थाने के नेशनल हाईवे 12 पर यह हादसा हुआ है। पूर्व मंत्री लखन घनघोरिया की कार दुर्घटनाग्रस्त हुई है। तस्वीर आप देखिए, कार सवार विधायक की बेटी और बेटा घायल हुए हैं। ये कार की तस्वीर आप देखिए, किस तरह एक बड़ी दुर्घटना यहां हो सकती थी, लेकिन ये कहें कि एक चमत्कार ही है। हादसे के वक्त लखन घनघोरिया कार में मौजूद नहीं थे। रोहित चौधरी हमारे संवाददाता बरेली से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रोहित, क्या अपडेट है आपके पास?
जी विजय, मैं आपको बता दूं, है देवरी उदयपुरा क्षेत्र का पूरा मामला है। पांजरा गांव के पास लगभग देर शाम को जबलपुर विधायक लखन सिंह घनघोरिया की सफेद फॉर्च्यूनर कार अतियंत्र होकर पलट गई है। कार में सवार विधायक का बेटा, बेटी, ड्राइवर पूरी तरह घायल हुए हैं। उन्हें उदयपुरा के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां पर इलाज जारी है। आपको बता दूं, विधायक जी की बेटा और बेटी भोपाल से जबलपुर जा रहे थे। इस दौरान यह हादसा हुआ है। कार के सभी एयरबैग खुल गए, जिसके कारण यह बड़ा हादसा टल पाया है। प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार रफ्तार कार की अधिक हुई थी और ड्राइवर असंतुलित हो गया था कार चलाते वक्त, जिस कारण है कार पलटी हुई है और कार ने कई पलटियां खाई हैं। कार पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई है। हालांकि इनके परिजन और विधायक भी स्वयं उदयपुरा हॉस्पिटल आए हैं। इनके बाद इन्हें या तो भोपाल रेफर किया जाएगा या जबलपुर। यह अभी प्रशासनिक दृष्टि से इलाज जारी।
रोहित, अभी हालत कैसी है? क्या क्या कह रहे हैं डॉक्टर? खतरे से बाहर है या मामूली चोटें हैं?
जी विजय, मैं आपको बता दूं, अभी तो डॉक्टरों से जब हमने Bansal News ने बात की तो उन्होंने बताया है कि अभी कोई भी खतरा नहीं है, मामूली चोट आई है, क्योंकि एयरबैग गाड़ी के खुल गए थे, इस कारण यह बड़ा हादसा टला है। अगर एयरबैग गाड़ी में नहीं होते तो शायद यह घटना बड़ा रूप ले लेती।
वाकई, और जिस तरह से एक महंगी कार नजर आ रही है और लेकिन फिर भी हादसा हुआ है। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र जहां से इलाज हो रहा है और उसके बाद कहां भेजा जाता है ये भी अपडेट आपको देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटे